हेलो my friends, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। गाइस I am Chand Prakash और आप देख रहे हो अपना Filmy Rider चैनल। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ बगावत फिल्म की लोकेशन जो कि 1982 के अंदर आई थी। दोस्तों, इस मूवी में जो मुख्य भूमिका में नज़र आए हैं वो हमारे धर्मेन्द्र सर हैं और जो विलेन के रूप में हैं वो हमारे Amjad Khan जी हैं। तो दोस्तों, इसमें जो एक्ट्रेस हैं वो है हमारे हेमा मालिनी जी और Reena Roy जी। तो दोस्तों, इस फिल्म की जो लोकेशंस है वो मैं आपको बता देता हूँ। फिल्म में एक लोकेशन आती है जब धर्मेन्द्र जी हेमा मालिनी जी को कहते हैं, यानी राजकुमारी जी को, कि मैं आपको मंदिर से लेके जाऊँगा आपके जो काफ़िले हैं उनके साथ में, तो वो मंदिर मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों। और फिल्म का जो क्लाइमेक्स सीन शूट होता है तो वो लोकेशन भी मैं आपको दिखाऊंगा जहाँ पे उनकी माताजी उन्हें आशीर्वाद देती है कि जाइए और आप विजय होके आइए, ठीक है। तो वो जो लड़ाई पे जाते हैं तो वो जो छतरी का सीन है तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और दोस्तों, जिस किले से Reena Roy जी और हेमा मालिनी जी भागती है खिड़की से, तो वो सीन भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों चलिए, और फिल्म काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और इसके गाने भी काफ़ी अच्छे हैं। अगर आपने फिल्म नहीं देखी है तो प्लीज़ फिल्म ज़रूर से देखना। फिल्म के अंदर दो गाने हैं, मेरे महबूब तुझे सलाम, तो ये गाना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। और दूसरा जो सॉन्ग है वो ये है कि नागिन स्वरूप है तेरा। तो दोस्तों चलिए, अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना और दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर लेना। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको ले चलता हूँ फिल्म की शूटिंग लोकेशन पे। सौ का घाटियाँ स्टार्ट होने वाली है, घाटियाँ।
तो दोस्तों धूप जो है काफ़ी ज़्यादा हो रही है और अभी मैं आ चुका हूँ एग्जैक्टली उसी लोकेशन पे, ठीक है। आमेर फोर्ट जो है वहाँ से कुछ सीन हुए हैं बगावत के, जो कि अभी तक आपको किसी ने नहीं दिखाए, ना ही उसके बारे में किसी को पता है। तो जो कुछ लोकेशंस है दोस्तों वो मैं आपको दिखाऊंगा, आप एज it is screenshot से जो है मैच कर लेना। और काफ़ी मस्त मूवी है बगावत, अगर आपने देखी हो तो, नहीं देखी है तो ज़रूर से देखना, धर्मेंद्र जी की है। और मैं आपको इसकी जो लोकेशन है वो दिखाऊंगा। धूप काफ़ी ज़्यादा हो रही है जिसकी वजह से काफ़ी पसीने आ रहे हैं, ठीक है। तो अभी जा रहा हूँ मैं उस लोकेशन पे और मैं आपको दिखाता हूँ वो सीन्स। तो दोस्तों फिल्म का जो एक सीन है ना वो कुछ इस प्रकार से लिया गया है, आप मैच कर सकते हो, इस दरवाजे को जो है मैच कर सकते हो। और वो डिज़ाइन जो है आपको सामने दिख रही होगी जहाँ से वो लड़का आ रहा है भाई, तो उसको ढलान को मैच कर सकते हो। और ये जो आपको कॉर्नर में जो दिख रहे हैं पिलर्स, तो इनको भी आप जो है मैच कर लीजिए, छोटे पिलर्स हैं तो इन्हें भी आप देख लीजिए। और इसी जगह का सीन है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ से जो नज़ारा है ना बहुत ही ख़तरनाक आ रहा है, आप ये देखिए कितना ख़तरनाक नज़ारा आ रहा है, मस्त। और यहाँ आएंगे तो आपको और भी अच्छा लगेगा। तो दोस्तों फिल्म का जो एक सीन है ना वो यहाँ से लिया गया है, आप देख सकते हो कुछ इसी प्रकार से सीन लिया गया है। आप इस दरवाजे को जो है मैच कर सकते हो और जो सामने का दरवाज़ा है उसे भी आप उसी प्रकार मैच कर सकते हो। और दोस्तों ये सामने जो पिलर दिख रहा है आपको, ये भी उसी प्रकार से मैच कर सकते हो दोस्तों आप। तो दोस्तों जो जगह है काफ़ी अच्छी जगह है। तो दोस्तों आप जो सामने देख रहे हो ना, एग्जैक्टली इसी जगह से जो है हेमा मालिनी जी आती है अपने काफिले के साथ में, यहाँ से पूजा करके वो आती हैं। और यहाँ पे जो है धर्मेंद्र जी इंतज़ार कर रहे होते हैं और इसी जगह से जो है उनका पुतला आता हुआ है भगते हुए, ठीक है, पुतले घोड़े के ऊपर पुतला होता है धर्मेंद्र जी का, तो आता है। और यहाँ से जो है उनके जो सैनिक हैं वो तीर तीर मारते हैं और उन्हें गिरा देते हैं। तो ठीक है, यहीं का सीन है। और यहाँ से जो है हेमा मालिनी जी मंदिर से आती है। तो आप दोस्तों इस लोकेशन को जो इसी प्रकार से मैच कर लीजिए। और यहाँ से एक सीन लिया गया था, यहाँ पे जो है उनका हाथी रहता है हेमा मालिनी जी का, और यहाँ पे जो है धर्मेंद्र जी हाथी के ऊपर बैठे होते हैं। दोस्तों स्क्रीनशॉट में आप सीन मैच कर लीजिएगा। इस ढलान जो है डिज़ाइन, इसे उसी प्रकार से आप मैच कर लीजिए। और पीछे आपको पेड़ के बीच में ना ये छतरी दिख रही होगी, गुम्बद, पेड़ों की वजह से जो है दिख नहीं पा रहा, जो पीछे है वो जयगढ़ है, तो उसी जगह का सीन है दोस्तों, वो देख लीजिए आप। और ये जो सीन है कुछ इसी प्रकार से लिया गया है दोस्तों, देख लीजिए आप दोस्तों।
तो दोस्तों फिल्म का जो एक सीन है यहाँ से लिया गया है, स्क्रीनशॉट में आप देखिएगा, ठीक है। आपको ये जो डिज़ाइन है ये दिख जाएगी, ठीक है। इस जगह से जो यूँ लाइन खींची हुई है तो ये आपको दिख जाएगी। ये जो बॉर्डर आपको दिख रही है ना दोस्तों, ये दिख जाएगी आपको। और ये जो ब्लैक ब्लैक स्पॉट्स हो रहे हैं ना, एक्चुअल में यहाँ से जो पानी गिरा तो उसकी वजह से पेंट उतरा होगा, तो उसी की वजह से स्पॉट हो गए, है ना। ये नालियाँ हैं। और दोस्तों ये जो आप सीन है उसी प्रकार से दो गुम्बद हैं ऊपर छोटी छोटी, तो इसे मैच कर सकते हो उसी प्रकार से, इस डिज़ाइन को भी उसी प्रकार से दोस्तों आप मैच कर सकते हो। तो दोस्तों इसी जगह का सीन है वो, कुछ जूम करके इसी तरीके से लिया गया था वो सीन, तो इसे आप देख लीजिए दोस्तों। दोस्तों फिल्म का एक सीन यहाँ से लिया गया था, आप इस गेट को मैच कर सकते हो, इसी जगह का सीन है दोस्तों। ये जो साइड में कोठरी सी है ये भी आपको दिख रही होगी, और ये सामने का ही सीन है, आप इसे मैच कर लीजिए, ठीक है। तो इसी जगह का सीन है, इसी जगह से गार्ड भगते हुए आते हैं, इसी जगह का सीन है। तो दोस्तों फिल्म का जो एक सीन है ना वो इसी प्रकार से लिया गया है, आप देख सकते हो, इन जालियों को मैच कर सकते हो। और जो धर्मेन्द्र है, ठीक है, धर्मेन्द्र जी हैं, तो उनकी जो फ्रेंड होती है Reena Roy, तो वो भी यहीं से आती है, और हेमा मालिनी जी भी यहीं से उतरती हुई आती हैं। तो वो जो भगने का सीन है ना वो दोस्तों यहीं से ही है। इस इस पट्टी को भी आप उसी प्रकार मैच कर सकते हो, और इन जो डिज़ाइंस है इन्हें भी उसी प्रकार से आप मैच कर सकते हो दोस्तों, इसी जगह का सीन है। तो दोस्तों सामने जो आप देख रहे हो ना एग्जैक्टली ये है केसर बाग। तो दोस्तों यहाँ पे जो पुराने ज़माने में जब राजा महाराजा थे तब यहाँ पे क्या केसर उगाने की कोशिश की गई थी, तो तब से इसका नाम जो है केसर बाग भी निकाल दिया गया है। और दोस्तों यहाँ पे जो है जोधा अकबर मूवी है ना, उसकी शूटिंग हुई है दोस्तों इसी के अंदर। और जो जोधा अकबर की कहानी है वो यहीं से जुड़ी हुई है, क्योंकि राजा मानसिंह जी यहीं आमेर के थे। अगर आपने सुना हो महाराणा प्रताप जी का अगर किस्सा सुना होगा ना, तो उसमें जो अकबर जी के जो सेनापति थे मानसिंह जी, वो यहीं आमेर से थे, तो वो आप देख लीजिए। ये सामने का जो बाग है, आप इसमें जो जोधा अकबर है तो यहीं का ही है। और इसमें एक गाना आता है, कहने को जश्न बहारा है, तो वो जो मूवी है जोधा अकबर उसके जो सॉन्ग्स है और शूटिंग यहीं पे हुई थी। तो ये सीन आप देख लीजिए दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हो आपके सामने जो छतरी है इसमें जो दो भाई बैठे हैं, एग्जैक्टली इसी जगह पे जो हमारे धर्मेन्द्र जी हैं और जो राजमाता है वो इसी जगह पे इस छतरी में होती हैं। और जो बगावत के लिए यानी कि लड़ाई के लिए राजा के महल में लड़ाई के लिए वो उन्हें यहाँ भेज देती हैं। तो दोस्तों इसी छतरी का सीन है, आप इसे उसी प्रकार से मैच कर सकते हो। और दोस्तों पीछे की जो छतरी है ना, इसको भी आप उसी प्रकार से मैच कर सकते हो दोस्तों, इसी जगह का सीन है। और दोस्तों इसमें है ना कुछ सीन जो है इस पहाड़ी के हैं, आप चाहें तो इसी के जो चट्टान है इसे आप मैच कर सकते हो, उसी प्रकार से चट्टान जो है आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों इसी जगह का सीन है। और यहाँ पे जो है उनके कुछ आदमी खड़े होते हैं, इसी जगह पे उनके आदमी खड़े होते हैं धर्मेन्द्र जी के। और ये जो है जो लास्ट में आता है ये सीन, जब वे लड़ाई करने के लिए जाते हैं ठीक है। तो इसी जगह का सीन है दोस्तों, और आप देख लीजिए दोस्तों इसी प्रकार से। और दोस्तों ये जो है पन्ना मीना का कुंड है, आप देख सकते हो इसी प्रकार से। मैं आपको थोड़ा सा अंदर से भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये है पन्ना मीना का कुंड आमेर, आप देख लीजिए इसे। यहाँ पे जो है धड़क मूवी की भी शूटिंग हुई है और इसी के साथ साथ यहाँ पे कई मूवियों की शूटिंग हो चुकी है। और रिसेंट में अभी दो दिन पहले ही यहाँ पे शूटिंग हो रही थी जब मैं यहाँ आया था, ठीक है। तो यहाँ पे एक साउथ मूवी की शूटिंग हो रही थी और उसके कुछ शूट जो है सामोद पैलेस में भी हो रहे थे। तो उस दिन तो मैं यहाँ आ नहीं पाया। और दोस्तों ये जो चट्टान है इसके बारे में मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो कुछ जो सीन है वो उसी प्रकार हैं आज भी, और कुछ बदलाव कर दिए गए हैं क्योंकि हिस्टोरिकल प्लेस है। तो दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट ज़रूर से कर देना और वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को जो है दोस्तों सब्सक्राइब भी कर देना। दोस्तों लॉकडाउन होने के बावजूद यहाँ पे काफ़ी टूरिस्ट आ रहे हैं। और दोस्तों ये जो वीडियो है आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर से बताना। तो दोस्तों मिलेंगे नए ब्लॉग में नई शूटिंग लोकेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।